सरकार द्वारा रभी की मुख्य फसल गेहूं की खरीद के बाद 48 घंटे के अंदर पेमेंट किसानों के खाते में डालने के दावे अभी तक हवा हवाई होते दिख रहे हैं आपको बता दे कि हमारी टीम ने करनाल की मुख्या नाज मंडी का दोरा कर आड़तियों सहित किसानों से बात चीत की जिसमें उन्होंने बताया कि गेहूं की खरीद के बाद भी बहुत सी परक्रियाए होती है जिसको लेकर अभी तक मंडी प्रशासन द्वारा इसके उपर कोई भी काम नहीं शुरू किया गया है ना तो गेहूं उठान के लिए ट्रांस्पोर्टर की कोई गाड़ी यहां पहुची है पहले दिन किसानों द्वारा गेहूं की खरीद और जे फार्म कटने के बाद 48 घंटे से उपर का समय हो चुका है लेकिन पेमेंट उनके खाते में नहीं आ पूर्वा नाज मंडी प्रधान सत्वीर मित्तल ने बताया कि सरकार के दावे खोकले हैं 48 घंटे के अंदर खरीदी गई फसल का भुक्तान करना असंभव नहीं नामुम्किन है क्योंकि इसमें बहुत सी प्रक्रिया है जिनको करने में समय लगता है उन्होंने कहा कि कम से कम इसके लिए एक सप्ता का समय लग सकता है वही आड़ती रतन ने बताया कि अभी तक गेहूं की लिफ्टे तक शुरू नहीं हुई है गेहूं मंडी से उठेगी गोदाम में जाएगी तब ही तो पेमिंट का काम बनेगा वही किसानों ने बताया कि अभी तक किसानों के खाते में कुछ भी नहीं आया है अभी तक करनाल का पोर्टल भी शुरू नहीं हुआ है फसल खरीदने की तो बात ही दूर है उन्होंने मंडी प्रशासन से मांग करते हुए कहा कि करनाल का पोर्टल भी जल्दी खोला जाए क्योंकि मौसम के भी हालात कुछ बिगड़ते हुए नजर आ रहे है जिसकी वज़े किसानों के दिलों में डर बैठा हुआ है कि उनकी फसल खराब ना हो जाए इधर हैफेड एजनसी मैनेजर सुरेश वेद का कहना है कि शुरुवाती दिक्कत है काम का फ्लो होने के बाद सब ठीक हो जाएगा उन्होंने का कि यहीं पेमेंट 48 गंटे की बजाए 24 गंटे में ह है है ऑटाड़ी गंटे की जो पेमें प्सरकार कहती है ना माल उठता और तरी घंटे में ना फिर्में लगें जो प्रक्रिया रहती है जी में जैसे प्रांसोर्ट सफ़ेस सिंपोर्ट्र चैन्टरी ख इंत्ता सारोंने.. आपको पहते हैं। पर्सों बीडिंग हुई थी उसके जे फारम बन चुके हैं। अभी तक किसी के किसान के खात्ते में आज पता लगेगा पेमत आती है कि नहीं आती है। सत्वीर मिध्तल या कुछ फिस्पेस है। यह जो नियम बनाया है सरकार ने अगर वो इस बात पर अपनी खरी उतरती है तो इससे अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता लेकिन अभी कहना बहुत जल्दबाजी होगा कि 48 गंटे में या बातर गंटे में पेमेंट आएगी क्योंकि अभी इतना टाइम हुआ नहीं तो कोई शं में इनके बीचमे क्या कुछ परक्रिया जदा है या और लोचा है नहीं फन्ड़ सी नहीं है गौर्रमेंट के पासे इतने फंड नहीं होते हमेशा पेमेंट लेट होती है और दो साल से हमें एक आज आ रहा है कि आपको 12% मिलेगा पेमेंट लेट होने पर आ अज उसके बाद की परतिया क्या रहती है सबसे बड़ी दिकत किया जी जुक्त की जो मदीय माल पड़ा है यह जो नरी हैं भुझा इन left-up नहीं चेला क्राइगा घृपने बहुं कर बहुंहों ह क्भी फै। पूर्टाल करनल वाला खुला नहीं आपी तब है अधिकारी किया रहे रहे भी आपको मिल जाएगा तो आपका फसल का क्या कुछ रहेगा पोर्टल के बारे में क्या कहना है पोर्टल दे बारे या नहीं जल्दी खोल ला ना ते साड़नू गेट पास मिलना कैसी फसल यह फसल पकी पर यह जी बड़े दुख ही यहां जी उत तो बदल बने मोसम खराब है जी अटारीस गंटे मे आरे ट्रासफर कर दी जाएगी जिए उन शाड़नू ते जे पास ही नहीं मिला जी तर्ट लिन वोई जी को टेलिया है हां देखिए मेरी फसल मेरा वेरा जो पड़ जो पैले से नेबल है उस पे जिन किसानों ने अपनी फसल की विजाई की जो सुस्चना उन्हों ने इस प पूर्शल की इनवार्डगेट पास उसको दे दिया गए मार्केटिंग बॉड की तरफ से उसके बाद वो मंडी में आता है आड़नी नit के पास आड़नी के पास हमारा पृचेजर उसको खरीब करता है बीडिंग उसकी कर लेता है बीडिंग जो है वैरिफाई करता है marketing board का अधिकारी करिमेचारी जो भी है उसके बाद वो चला जाता है RTP के पास RTP जो है उइस पिरकिरिया में उसकी जिए फर्म जो भी है उसको अप्रूब कर देता है और वो stock को ready to move कर देता है जैसे ही वो ready to move करता है तो हमारा जो transporter है वो ट्रक लेगे वहाँ पे जाता है, ट्रक में लोड होने के बाद तरुंत बाद उसका गेट पास जारी कर दे जाता है और जैसी ही वो जाता है गोडाउन पे, गोडाउन पे अनलोड होते भी हमारा स्टोर किपर है जो उसको पोर्टल पे ही उसको रशीट उसकी जारी कर देता है जैसे ही गोडाउन पे अनलोड की सुचना डीम की आईडी बैजाती है तुरूंत उसकी जो पेमेंट है डीम अप्रूव कर देता है तो इस प्रिकिरिया में मुझे नहीं लगता कि 18 गंटे पे लगेंगे इसमें 24 गंटे की अंदर ही ये कलियर है कि पेमेंट हो जाएगी तो सर जीन के सांदों की अभी फसल गिर की है मेंटी में तो जैसे आड़कियों से अमने बात की है तो अभी आर्दियों का ये मनने की जी कि इस प्रिक्विया में सरकार जैसे दावा कर रहा हैं। उस दावाम में कैई ने करो पूरा ग्वों पार जैसम्पावना में जाल नहीं आ हरी तो कैसे हैं नहीं ऐसा नहीं है देखिए हमने हमारे कुछ जो जरकार ने लेंगा हुआ है उन हिदायतों के मताभक हमकाम हमने शुरू कर दिये हैं जैसे अभी गूरोंडा मंडी से में आया हूँ वहाँ पे जो लोडिंग है मंडी से शुरू करवा दिये है रूँ हमारा एक गेट पास ब तुरंत डिमाइडी पाई जाएगा रहा हम उसको तुरंत वहां पे पेमेंट के लिए प्रोशीट कर देंगे जो तीन दिन पहले के सानुगी सर्भी यह रीद हुई है तीन दिन पहले यह उनको मां कि दोलर अर्टालिश गंटे जी उपर टाइम हो चुका है क्या भी स्टार् को आप समझ सकते हो कि सुरुवात में कुछ टाइम लगता है प्रक्रिया बंद लाइन पे आ जाएगी जी ठीप है यह इसमें केमेरे पास आया था पर यह अहां जी दुशना सब्सक्राइब ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, और मेंटिनेंस फ्री और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर book करें